लेकिन आपको जो है नंबर को इंटरनेशनल फॉर्मेट में डालना है इंटरनेशनल फॉर्मेट क्या होता है तो सिंप्ली से आपको अपने मोबाइल नंबर के आगे अपना कंट्री कोड लगाना है फॉर इसमपल मैं इंडिया से हूँ तो मैं प्लस 9-1 लगाऊंगा उसकी तो अभी मैं आपको कंप्लीट क्याइड करूंगा कि किस तरह के से जो है आप अपने टेली गारं को डिलीट कर सकते हैं तो चलो मेरे साथ कर स्वेश्चों आ तक देखते हैं और समझते हैं डिलीट करने के इस पूरे process को step by step तो guys इसको डिलीट करने का जो process है वो थोड़ा सा lengthy है अगर आपको लगता है कि simply some setting के अंदर जाएंगे और simply सको delete कर देंगे तो ऐसा नहीं है तो चलो इसका process समझते हैं तो simply से आप जो है अपने telegram पर आ जाओ और यहां पर आपको three lines दिख रहा है जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे तो last में आपको एक option दिख रहा होगा settings का जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहां भी last में आपको एक option मिलेगा telegram FAQ जब आप इस पर इसके अंदर आओगे तो यहां पर आपको बहुत सारा option दिख रहा होगा जिसमें से आपको your account वाले section के अंदर आ जाना है और इसके अंदर भी कुछ options आपको दिख रहा है जिसमें से आपको जो है delete your telegram account पर क्लिक कर देना है और यहां पर जैसे ही क्लिक करोगे तो एक title दिख रहा है आपको how do I delete my account उसके बाद just इसके नीचे देखो यह blue color का एक link दिख रहा है simply से आपको इस पर क्लिक करना है जहां लिखा है deactivation page जैसे ही आप यहां पर क्लिक करोगे तो यह जो है आपको rediret कर देगा आपके browser पर देख सकते हो कि यहां पर rediret हो चुके हैं और कुछ ऐसा interface यहां पर आ गया है और यहां पर आपको जो है अपना mobile number डालना है जिस account को आपको यहां पर delete करना है लेकिन आपको जो है number को international format में डालना है international format क्या होता है तो simply से आपको अपने mobile number के telegram पे telegram के official account से एक code मिलेगा simply says code को copy करना है और आपको यहां पर paste कर देना है उसके बाद नीचे एक option दिख रहा होगा sign in का तो simply से आप यहां पर click कर दो उसके बाद आप से पूछ रहा है why are you living यानि आप क्यों telegram account को छोड़ना चाहते हैं आप जो भी reason देना चाहते हैं त जैसे ही आप यहां पर click करोगे उपर में देखो एक pop-up message आ गया है जहां पर आप से पूछ रहा है are you sure आप अपने account को delete करना चाहते हैं yes मुझे तो delete करना है तो मैं यहां पर yes पर click करोंगा और देख सकते हो कि यहां पर message आ गया है कि successfully जो है मेरा account delete हो गया है तो देखा simple method को आप follow करके जो है आप भी अपने account को delete कर सकते हैं easily तो I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर यह वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like कर दो दोस्तों के शेर करना भूलना मत और अगर इस वीडियो के रिकाड़ी कोई भी doubt है suggestion है या फिर कोई सवाल है तो भी आपको जानना है उस पर क्लिक करो and enjoy करो